तो आज हम बात करेंगे रिप्रोडक्टिव हेल्थ चैप्टर से टॉप ट्वेंटी MCQs के बारे में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है NEET 2025 और 2026 के लिए, क्योंकि दोस्तों हमने कुछ पैटर्न जो है अभी न्यू क्वेश्चंस भी लिए हैं, जैसे कि ये ये आपका 2024 का ही क्वेश्चन है। Which of the following is not a natural या फिर ट्रेडिशनल कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड। तो आपको ध्यान रखना है कि जो नेचुरल कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स हैं आपके पीरियोडिक एब्स्टिनेंस हैं, लैक्टेशनल एमेनोरिया है और कॉइटस इंटरप्टस है। ये क्या है आपके, या फिर इसको आप दोस्तों विड्रॉल भी कहते हैं। तो ये क्या है आपके नेचुरल मेथड्स हैं, तो ये तो आपके आंसर नहीं होने चाहिए। वॉल्ट जो है वो दोस्तों आपका एक बैरियर मेथड के अंदर आता है, ये कोई भी ट्रेडिशनल या फिर नेचुरल कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड नहीं है, तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है M T P medical termination of pregnancy with oral pills is considered relatively safe up to. तो ये भी इसी साल का क्वेश्चन है कि एम टी कब तक सेफ होता है। तो आपको ध्यान रखना है एम टी पी जो है शुरू के टू टू मंथ के अंदर ही आपका सेफ होता है, तो सेवन टू नाइन वीक्स यानी कि अप्रॉक्सीमेटली टू मंथ में ये आपका सेफ होता है। तो इसका दोस्तों आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका which of the following is not an example of assisted reproductive technology A R T. तो ये भी इसी साल का क्वेश्चन है और ये इससे पहले भी आया हुआ है कि असिस्टिव रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी में क्या नहीं आता है। तो आई वी एफ तो आपका आता है, इंट्रोवेट्रल इन विट्रो फर्टिलाइजेशन तो आपका आता है, गिफ्ट भी आप, आता है आपका gamete intrafallopian transfer, I U I भी आता है, intra uterine insemination, I U D नहीं आता है क्योंकि I U D intra uterine devices ये क्या होते हैं, ये तो आपके कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स के अंदर आते हैं। तो इसका डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है following is the list of S T D, select the diseases which are not completely curable. तो ये इसी साल का क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखना है रिप्रोडक्टिव हेल्थ चैप्टर से ये क्वेश्चन बहुत बनता है। तीन तो आपकी एच हैं, H I V, hepatitis B और हर्पीज़, ये क्या है आपकी क्यूरेबल नहीं होती है। हमें बताना है कौन कम्प्लीटली क्यूरेबल नहीं है। जेनिटल वार्ड दोस्तों ट्रिपल एच में नहीं आ रहा तो वो क्यूरेबल है, तो ये कम्प्लीटली क्यूरेबल है, तो ए जो है आपका हट जाएगा। इसके बाद जेनिटल हर्पीज़ आप जानते हैं ट्रिपल एच में आ रहा है तो ये क्यूरेबल नहीं है, तो बी दोस्तों आपका सही आंसर हो जाएगा। सिफिलिस दोस्तों क्यूरेबल है तो सी आपका नहीं आना चाहिए। हेपेटाइटिस बी आपका क्यूरेबल नहीं है तो डी भी आना चाहिए। ट्राइकोमोनियासिस आपकी क्यूरेबल है तो इसका बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपको लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करना है। कॉपर रिलीजिंग आईयूडीज़, तो कॉपर रिलीजिंग आईयूडीज़ कौन सी होती है, मल्टी लोड 375 जो होती है आपकी एक कॉपर रिलीजिंग इंट्रायूट्राइन डिवाइस है। कॉपर रिलीजिंग में आपको ये भी ध्यान रखना है C U seven, copper T, ये भी आपके कॉपर रिलीजिंग है। तो ए का टू आपका दोस्तों हो जाएगा, ए का टू आपका हो जाएगा, तो बी ऑप्शन हट गया। नॉन मेडिकेटेड आईयूडी में दोस्तों आपको ध्यान रखना है लिपिज लूप जो है आपका नॉन मेडिकेटेड आईयूडी है, तो बी का फोर आपका हो जाएगा, ए का टू, बी का फोर आपका हो जाएगा। कॉन्ट्रासेप्टिव बैरियर, कॉन्ट्रासेप्टिव बैरियर में बैरियर मेथड कौन सा है आपका, वॉल्ट्स है, तो सी का वन आपका दोस्तों हो जाएगा, तो सी का वन आपका हो जाएगा। और हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी कौन है आपकी, एल एन जी ट्वेंटी हो गई और L N G twenty Progestasert वगैरह हो गई। तो डी का थ्री आपका हो जाएगा, तो इसका डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, ये आपका दोस्तों इसी साल का है, वसेक्टॉमी। तो वसेक्टॉमी क्या होता है? वास डिफरेंस को जब आप दोस्तों काट देते हैं और टाई अप कर देते हैं तो ये एक सर्जिकल मेथड होता है कॉन्ट्रासेप्शन का। तो ए का थ्री दोस्तों आपका हो जाएगा। इसके बाद कॉइटस इंटरप्टस। तो कॉइटस इंटरप्टस दोस्तों एक नेचुरल मेथड होता है जिसमें विड्रॉल हो जाता है। तो बी का फोर आपका हो जाएगा, तो बी का फोर दोस्तों आपका हो जाएगा। ए का थ्री बी का फोर आपका हो जाएगा। सर्वाइकल कैप दोस्तों आप जानते हैं बैरियर मेथड के अंदर आएगा, सी का टू आपका हो जाएगा। सहेली क्या है? एक ओरल आपकी पिल है, वीकली ये आपकी पिल है, नॉन स्टेरॉइडल इसमें प्रिपरेशन होता है। तो डी का वन आपका हो जाएगा, तो इसका दोस्तों सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका असर्शन रीजन, ये क्वेश्चन है, ये इसी साल का है। Amniocentesis for sex determination is one of the strategies for reproductive and child health care programme. ये आपका गलत स्टेटमेंट है क्योंकि एमनियोसेंटेसिस जो सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए है वो तो क्लियरली आपका बैन कर दिया गया है, तो ये जो है आपका आर सी एच प्रोग्राम का हिस्सा नहीं है। तो ये जो है आप, आपका फॉल्स है, तो ये आपका ए ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। Assertion is false but reason is true. और रीज़न भी आपका सही है कि जो बैन ऑन एमनियोसेंटेसिस है, एमनियोसेंटेसिस पे बैन लगा दिया जाएगा तो फीमेल फैटिसाइड का जो मीनेस ज़्यादा हो रहा है, ज़्यादा यूज़ हो रहा है, तो उसको हम चेक कर सकते हैं। तो ए का false but R is true, तो इसका ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, आपको दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। Intracytoplasmic sperm injection is another specialised procedure of in vivo fertilization. तो ये आपका 2022 का क्वेश्चन है। इन वीवो फर्टिलाइजेशन में नहीं होता है, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन में आपका इंट्रासाइटोप्लाज्मिक स्पर्म इंजेक्शन होता है। तो वन तो आपका फॉल्स हो गया। Infertility causes due to the inability of the male partner to inseminate the female can be corrected by artificial insemination. तो ये आपका सही स्टेटमेंट है कि ऐसे केसेस जिसमें स्पर्म काउंट बहुत कम होता है उसको हम ए आई से आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन इंसेमिनेशन से ठीक कर सकते हैं। तो इसका statement one is false but statement two is true, तो इसका दोस्तों बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। Reproductive health refers to the total wellbeing in all aspects of reproduction. Reproductive health जो है आपकी टोटल वेलबींग होती है सभी रिप्रोडक्शन के एस्पेक्ट में, तो ये ये तो एन सी आर टी की लाइन है, ये तो आपका ट्रू हो गया। इसके बाद amniocentesis is legally banned for sex determination in India, तो बी भी आपका ट्रू हो गया कि एमनियोसेंटेसिस जो है उसको आपने लीगली बैन किया हुआ है सेक्स डिटर्मिनेशन के लिए, तो बी भी आपका ट्रू हो गया। Saheli and oral contraceptive for females were developed in collaboration with I C M R New Delhi. ये ये दोस्तों गलत स्टेटमेंट है क्योंकि C D R I Lucknow central drug research institute इसने दोस्तों बनाया था आपका सहेली, जो कि वर्ल्ड का ओनली और फर्स्ट आपका नॉन स्टीरॉयडल पिल है। तो सी आपको दोस्तों इनकरेक्ट हो गया, तो आपका सी सी ऑप्शन ही आपका रहा। Amniocentesis is use to determine determine genital disorders and survivability of fetus, ये आपका सही स्टेटमेंट है कि एमनियोसेंटेसिस से आप सेक्स डिटर्मिनेशन आज नहीं कर सकते, लेकिन उससे आप जेनेटिक डिसऑर्डर्स को स्टडी किया जा सकता है। तो इसका डी ऑप्शन, इसका सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the hormone releasing IUDs, hormone releasing IUD आपको बताना है। तो Multiload three seventy five, C U seven, C U two, ये तो आपकी कॉपर रिलीज करती हैं, तो ये तो आपका नहीं आना चाहिए। इसके बाद एल एन जी ट्वेंटी आपकी हार्मोन रिलीजिंग है, तो बी जो आना चाहिए, तो वैसे ही डी ऑप्शन करेक्ट हो गया। प्रोजे-, प्रोजेस्टास्टेट आप जानते हैं कि ये प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज करती है, तो बी और सी आपका सही हो गया। लिपिज लूप क्या है, नॉन मेडिकेटेड आईयूडी है, हार्मोन रिलीजिंग आईयूडी नहीं है। वर्ल्ड क्या है, ये तो बैरियर मेथड है, इसका डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, which of the following statements are correct about IUDs. IUDs decrease phagocytosis of sperms within the uterus. तो ये आपका दोस्तों सही स्टेटमेंट है कि आईयूडीज जो हैं वो स्पर्म की फैगोसाइटोसिस को बढ़ा देते हैं यूट्रस के अंदर, तो ये तो आपका ट्रू है, तो ये तो आपका ट्रू है, तो वैसे ही आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो गया। द रिलीजिंग, माफ़ कीजिएगा दोस्तों यहाँ पर डिक्रीज लिखा हुआ है, तो ये आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट आपका हो जाएगा, वही मैं सोचूं तो वन जो है आपका इनकरेक्ट हो जाएगा, तो ए को आपको हटा देना है। The release copper ions suppress sperm motility, तो ये आपका सही स्टेटमेंट है कि ये जो आपके सी यू टू प्लस जो आयन आपके रिलीज होते हैं ये स्पर्म मोटिलिटी को कम कर देते हैं, तो बी जो है आपका दोस्तों क्या हो, हो गया, सही हो गया। The IUDs do not make the cervix hostile to sperm, ये आपका गलत स्टेटमेंट है क्योंकि IUDs make the cervix hostile to sperms, तो सी को आपका हटा देना है, तो सी ऑप्शन वैसे ही आपका करेक्ट हो गया। IUDs suppress the fertilization capacity of sperm, ये भी आपका सही स्टेटमेंट है, एनसीईआरटी की लाइन है कि आईयूडीज जो है वो सप्रेस कर देती हैं फर्टिलाइजेशन कैपेसिटी ऑफ स्पर्म को, तो इसका सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। The IUDs require surgical intervention for their insertion in the uterine cavity, तो ये भी दोस्तों आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट है क्योंकि सर्जिकल इन्वेंशन नहीं चाहिए होता है, तो सी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है वेनेरियल डिसीजेस या फिर सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेस या फिर S T I sexually transmitted infections can spread through, किससे किससे ये फैल सकते हैं, ये भी प्रीवियस ईयर का ही है। Using sterile needle, sterile needle से क्यों फैलेंगे, स्टेराइल नीडल तो बिल्कुल साफ है, तो ये तो है आपका incorrect option. Transmission of blood from infected person, हाँ इन्फेक्टेड पर्सन से अगर ब्लड ट्रांसफ्यूज होता है तब फैल सकते हैं, तो बी आपका तो दोस्तों सही है। इन्फेक्टेड मदर से फीटस में भी फैल सकता है, तो बी और सी भी आपका सही है। किसिंग से, जेंटल किसिंग से नहीं, ये नहीं फैलता है, तो डी आपका गलत है, तो इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। इनहेरिटेंस से ये नहीं फैलता है क्योंकि ये, ये कोई जेनेटिक डिसीजेस नहीं है, ये आपके ब्लड से फैलती हैं, तो बी और सी आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है in which of the following techniques the embryos are transfer to assist those females who can not conceive. तो जो कंसीव नहीं कर पाती उनके लिए एम्ब्रियोज किस में ट्रांसफ़र किए जाते हैं। गिफ्ट में तो आपका गैमीट ट्रांसफ़र किया जाता है, आपका जो जाइगोट इंट्रा फैलोपियन ट्रांसफ़र है उससे आप क्या करते हैं दोस्तों, एम्ब्रियो को ट्रांसफ़र करते हैं, क्योंकि वुमेन जो है वो ऐसी वुमेन जो होती हैं वो आपकी स्पेस और कंडीशन तो प्रोवाइड कर सकती हैं लेकिन कंसीव नहीं कर सकती, तो उनके लिए हम जिफ्ट और आईयूटी इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफ़र करते हैं। जिफ्ट में आपका एट ब्लास्टोमियर से कम, अप टू एट ब्लास्टोमियर का हम एम्ब्रियो डाल सकते हैं, तो इसका डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, प्रोजेस्टोजेन अलोन और in combination with estrogens can be used as a contraceptive in the form of. तो प्रोजेस्टोजन या फिर प्रोजेस्टोजन के साथ ईस्ट्रोजन, उसको आप पिल्स, इंजेक्शन और इम्प्लांट के रूप में कॉन्ट्रासेप्टिव की तरह यूज़ किया जा सकता है, तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, in case of a couple where the male is having a very low sperm count, which technique will be suitable for fertilization. तो आपको ध्यान रखना है अगर मेल का बहुत लो स्पर्म काउंट है तो आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन ए आई का सहारा लिया जाता है, तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, which of the following is incorrect regarding vasectomy. Vasectomy के रिगार्डिंग इनकरेक्ट कौन सा है, 2016 का क्वेश्चन है ये। No sperm occurs in seminal fluid, ये आपका सही स्टेटमेंट है कि सीमेन में कोई भी आपका स्पर्म नहीं होता है क्योंकि वैसेक्टोमी में उसका पाथ ही ब्लॉक कर दिया जाता है, तो स्टेटमेंट वन तो आपका ट्रू है। No no sperm occurs in epididymis, ये आपका गलत स्टेटमेंट है क्योंकि स्पर्मेटोजेनेसिस तो होगा और एपिडिडाइमिस में स्पर्म होगा लेकिन सेमिनल फ्लूइड में नहीं होगा क्योंकि एपिडिडाइमिस के बाद उसका रास्ता रुक जाएगा। तो बी जो है आपका दोस्तों ट्रू है, बी आपका इनकरेक्ट है तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। वासा डिफरेंशिया या फिर वासा अफरेंशिया को काटा जाता है तो ये आपका दोस्तों ट्रू है। इर्रिवर्सिबल स्टेरिलिटी, तो ये भी आपका ट्रू स्टेटमेंट है कि ये जो है इरिवर्सिबल आपके होते हैं। अगला क्वेश्चन है, embryo with more than sixteen blastomeres due to form due to the in vitro fertilization are transfer to. अगर 16 ब्लास्टोमियर से ज़्यादा हो गया तो डायरेक्ट आप यूट्रस में ट्रांसफर करते हैं, ये आप ध्यान रख दीजिएगा, ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, which of the following approaches does not give the defined action of contraceptive. तो कॉन्ट्रासेप्टिव से आपका कौन सा जो है सही आपका नहीं बन पा रहा है। Intra uterine devices increase phagocytosis of sperms, suppress sperm motility and and fertilization capacity. तो ये तो आपका दोस्तों सही है कि ये आपका मैच कर रहा है आईयूडी से, तो वन जो है आपका फॉल्स हो गया। Hormonal prevent retard entry of sperm, prevent ovulation and fertilization, तो ये भी आपका सही स्टेटमेंट है कि हार्मोनल आईयूडी क्या करती है, हार्मोन का बैलेंस बिगाड़ देती है, तो ओवुलेशन और फर्टिलाइजेशन रुक जाता है और ये स्पर्म की एंट्री को भी आपके रिटार्ड करती हैं। तो टू भी आपका दोस्तों ट्रू है। वसेक्टॉमी प्रिवेंट स्पर्मेटोजेनेसिस, ये आपका गलत स्टेटमेंट है क्योंकि स्पर्मेटोजेनेसिस नहीं रुकती वैसेक्टॉमी में, सिर्फ स्पर्म का ट्रांसपोर्ट रुक जाता है, तो सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बैरियर मेथड्स प्रिवेंट फर्टिलाइजेशन, तो ये आपका दोस्तों ट्रू स्टेटमेंट है क्योंकि जो बैरियर मेथड होते हैं आपके फर्टिलाइजेशन को प्रिवेंट करते हैं। आखिरी क्वेश्चन आपका मैच करना है, तो ये क्या है, ये आपका कॉन्डम फॉर मेल, तो ए का थ्री आपका दोस्तों हो जाएगा, ए का थ्री आपका हो जाएगा। ये दोस्तों आपके इम्प्लांट दिए हुए हैं तो बी का वन आपका हो जाएगा।
ए का थ्री बी का वन आपका हो जाएगा, ये आपका कॉपर टी है तो सी का टू आपका हो जाएगा, ये आपका फीमेल कॉन्डम है तो डी का फोर आपका हो जाएगा, तो इसका बी ऑप्शन आपका, सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। डेली MCQs के लिए आप कम्युनिटी पोस्ट को विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर हम डेली बायोलॉजी के MCQs अपलोड करते हैं। Thanks for watching, keep learning. जरूर आइएगा कम्युनिटी पोस्ट पर। Thanks for watching.